क्या आपको पता है वॉरेन बफेट क्या कहते हैं इन्वेस्टमेंट्स करने के बारे में? वॉरेन बफेट कहते हैं किसी भी बिजनेस में इन्वेस्टमेंट्स करने का सही टाइम तब होता है जब वो बिजनेस जो है वो लॉस में होता है, क्योंकि जब बिजनेस लॉस में होता है तो कंपनी के शेयर जो हैं वो काफ़ी कम दाम में मिलते हैं और अगर बिजनेस अच्छा है तो आपको उस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट्स करना चाहिए। रिसेंटली ये पता चला है कि bharatpe और centrum मिलकर pmc bank को अक्वायर करने वाले हैं आने वाले दो साल में। Hey guys, my name is Vimal और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। मैं अपने पंद्रह क्लाइंट के पोर्टफोलियो को मैनेज करता हूँ और उनके इन्वेस्टमेंट्स को ट्रैक करता हूँ। तो जो कुछ भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर शेयर करूंगा और रियल लाइफ में हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल है। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ pmc bank और bharatpe के बीच की डील के बारे में। इस डील में क्या है, कैसे होने वाला है और किस तरीके से pmc bank को bharatpe और centrum मिलकर एक्वायर करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को कर दो लाइक, शेयर और चैनल को कर दो सब्सक्राइब अगर आप चैनल पर नए हो तो। इसके साथ साथ बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो है जल्दी मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं bharatpe, centrum और pmc bank के बारे में। आप लोगों में से काफी लोगों ने bharatpe का यूज किया होगा पेमेंट ट्रांसफर करने के लिए, बिल पेमेंट करने के लिए और रिचार्ज करने के लिए। bharatpe एक फिनटेक कंपनी है जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है पेमेंट से रिलेटेड। centrum एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसके पास फाइनेंस से रिलेटेड काफी सारे प्रोडक्ट्स हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं pmc bank के बारे में, आप लोगों में से काफी लोगों को पता होगा कि पिछले साल rbi ने pmc bank पर कुछ रीजंस की वजह से रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे। इसकी वजह से काफी सारे इन्वेस्टर्स का पैसा जो है वो pmc bank में अटक गया था। अगर आप अपना पैसा pmc bank में से विड्रॉ करना चाहते हैं तो एक स्पेसिफिक लिमिट तक आप विड्रॉ कर सकते हैं, rbi ने परमिशन दे दी है, लेकिन आप pmc bank में डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। मतलब pmc bank जो है वो अभी ऑपरेशनल नहीं है। bharatpe एक फिनटेक कंपनी है, centrum जो है वो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है और पीएमसी एक बैंक है। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि rbi ने अप्रूवल दे दिया है फिनटेक कंपनी को म्यूचुअल फंड के बिजनेस में एंटर करने के लिए। सिमिलरली सेबी ने अलाउ किया है फिनटेक कंपनी को बैंकिंग के बिजनेस में जाने के लिए। अब मैं आपको इस डील के बारे में इन डिटेल में बताता हूँ। bharatpe और centrum दोनों मिलकर pmc bank में पुल करेंगे 2224 करोड़ रुपीस। जी हाँ दोस्तों, 2224 करोड़ रुपए। 2224 करोड़ रुपए काफी बड़ा अमाउंट होता है किसी भी बिजनेस में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए। लेकिन bharatpe और centrum दोनों pmc bank के बिजनेस को ही क्यों एक्वायर करना चाहते हैं? क्या है इनके दिमाग में, क्या चल रहा है? bharatpe और centrum दोनों मिलकर एक स्मॉल फाइनेंस बैंक डेवलप करना चाहते हैं जहां पे उनके फाइनेंशियल एक्टिविटीज की भी हेल्प हो जाएगी। इसके साथ साथ ये लोग जो हैं वो फाइनेंशियल इंडस्ट्री में, बैंकिंग इंडस्ट्री में भी आ सकते हैं, तो इनके बिजनेस को भी काफी ज्यादा फायदा होगा। लेकिन अभी तक pmc bank का जो बिजनेस है वो नॉन ऑपरेशनल है, यहाँ पे किसी भी तरीके की एक्टिविटीज नहीं हो रही हैं। तो स्टार्टिंग के तीन से चार महीने में bharatpe और centrum मिलकर इस बिजनेस को ऑपरेशनल बनाएंगे और इस बैंक की सर्विसेज को रीएक्टिवेट करेंगे। अब हम बात करते हैं इस डील से इन कंपनीज को क्या-क्या फायदा होगा। देखो बॉस, फायदा तो तीनों कंपनी को होने वाला है क्योंकि यहाँ पे हर किसी को कुछ ना कुछ मिलने वाला है। pmc bank का बिजनेस जो अभी तक नॉन ऑपरेशनल है वो भी चलने लगेगा।
इसके अलावा pmc bank के जितने भी लॉसेस होंगे, बैड डेट्स होंगे, उसके असेट्स होंगे, ये अक्वायर कर लेंगे bharatpe और centrum मिलकर। इसके साथ साथ bharatpe और centrum को भी एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा बैंकिंग सर्विसेज के लिए, जहां पे वो बैंकिंग सर्विसेज का भी फायदा उठा सकते हैं। इसके साथ साथ ये एक न्यू इंडस्ट्री में डाइवर्सिफाई भी कर सकते हैं। होप करता हूं कि आपको इस वीडियो से 2224 करोड़ की डील के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। और अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया और इंपॉर्टेंट सीखा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। bharatpe और centrum दोनों को मिलकर इस बैंक में 2224 करोड़ की डील को फाइनल करना चाहिए या नहीं, आपके क्या राय हैं आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स करके अच्छे खासे रिटर्न कमाना चाहते हैं तो आपके पास demat account होना चाहिए। अगर आपके पास demat account नहीं है तो आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके demat account ओपन कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो स्टार्ट कर सकते हैं। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।